मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए देखिए यहाँ पे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया है, उसको इस तरह से क्लिक कर दें। और देखिए यहाँ पे बेल आइकन आ गई है, उसको भी क्लिक कर दें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
Hello everyone, welcome back my channel. Guys, आज का वीडियो बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है, क्योंकि अभी तीन चार दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें ये था कि आप पुरानी बनारसी साड़ी या सिल्क कांजीवरम जो साड़ियाँ आपके पास है उनको किस तरह से स्मार्ट लुक में आप फिर से चेंजेस ला सकते हैं, फिर से एक न्यू ड्रेस बना सकते हो जो स्मार्ट हो और जो आप अपने पार्टीज़ में या उसका मतलब यूज़ कर सको। Then उसी उसको बहुत सारे अच्छा रिस्पांस मिला था और बहुत सारे लोगों ने उसमें एक रिक्वेस्ट की थी कि मैम Wedding लहंगे का क्या किया जाए। तो ये बात तो सबके साथ है कि सबके पास Wedding लहंगे होंगे और Heavy लहंगे होंगे जिसको एक बार दो बार आपने पहना होगा, सबने देखा होगा, उसके बाद से आप उसको बोर हो चुके हैं पहन पहन के और उसको आप ऐसे ही छोड़ भी नहीं सकते क्योंकि काफ़ी महंगा होता है और बहुत सारे यादें उसके साथ जुड़ी होती हैं, आप उसका मोह उसको लगा होता है कि नहीं छोड़ सकते। Then उसको क्या करें, आज उसी पर बात करेंगे हम कि आपके पास अगर Wedding lehenga है या फिर ऐसे ही पार्टी वेयर Heavy lehenga जो होता है, कई बार जिसको आप Reuse कर, यूज़ कर चुके हैं उसको Reuse कैसे करें, किस तरह से आप उसको एक डिफरेंट लुक दे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। गाइस, सबसे पहला जो पिक आप देख रहे हो यहाँ पे वो है एक स्मार्ट स्कर्ट का, यानी कि Heavy lehenga या Wedding lehenga है तो उसको आप एक स्मार्ट लुक किस तरह दे सकते हो, उसमें सबसे पहले आइडिया ये दिखा रही हूँ मैं। तो इसमें क्या करना है आपको, बेसिकली बस आप एक जो लहंगा है उसको आप एक शर्ट के साथ टीम अप कर सकते हो, तो ये बिल्कुल डिफरेंट लुक हो जाएगा। ये मैटर नहीं करता है कि आपका लहंगा किस कलर का है, किस फैब्रिक का है, उस पर कितनी है एम्ब्रॉयडरी है, कितना काम है, ये मैटर नहीं करता है। बस उसका अपर जो योक यानी कि जो चोली है उसको आप हटा दो, उसका दुपट्टा हटा दो और लहंगा के साथ ही कोई सिल्क का या कोई प्यारे से फैब्रिक का जो हाँ बिल्कुल आउटर कलर में हो लहंगे से उसका मिलता जुलता या फिर मिलता जुलता भी आप कह सकते हो, आप उसके साथ एक स्मार्ट शर्ट क्रिएट कर सकते हो और ये बिल्कुल डिफरेंट लुक लगेगा। तो बस करना क्या है, आपको अपना लहंगा रखना है और उसके साथ एक शर्ट को बनवाना है। शर्ट का फैब्रिक बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा और एक नया स्टाइल क्रिएट हो जाएगा। और देखिए बहुत सारी बॉलीवुड जो सेलेब्स हैं वो भी इस तरह का लुक क्रिएट करती हैं। मैंने आलिया भट्ट को बहुत और दीपिका पादुकोण को भी मैंने ये देखा है कि वो इस तरह का लुक क्रिएट करती हैं। तो ज़्यादा इसमें कुछ भी आपको करना नहीं रहेगा और आपका लहंगा भी सही सलामत रहेगा, उसके साथ आप कोई छेड़छाड़ नहीं करोगे। बस एक शर्ट बनवाओ, उसको उसके साथ क्रिएट करो और जिस भी महफिल में जाओगे, जिस भी पार्टी में जाओगे, सबकी नज़रें आप पे होंगी। किसी को याद भी नहीं रहेगा इस लुक में कि ये आपका वो पुराना वाला Wedding lehenga है या फिर ये आपने उस टाइम पार्टी में पहना था वो वाला लहंगा है जिसको आप फिर से पहन करके आप यहाँ पे खड़ी हो। हाँ, मिक्स एंड मैच थोड़ा सोच समझ के करिएगा। और दूसरी बात कि ज्वेलरी सिलेक्शन जो इस पर पहनोगे आप वो थोड़ा सा सोच समझ के करिएगा, क्योंकि इस तरह के आउटफिट के साथ ज्वेलरी थोड़ा सा कम हल्की पहनी जाती है। तो ये तो हमने स्कर्ट की बात कर ली। अब दूसरा ऑप्शन के पास चलते हैं। तो दूसरा ऑप्शन भी आपका बहुत ही सिंपल है, क्योंकि आप इसमें अपने लहंगे को अगर छेड़ना नहीं चाहते हो, कुछ भी करना नहीं चाहते हो कटवर्ट, तो एक तरह का ये ऑप्शन है कि लॉन्ग कोटी आप उसके साथ टीम अप कर सकते हो। आप अपना योक पहनो, यानी कि चोली पहनो और अपना आप लहंगा पहनो, दुपट्टा आप साइड में रख दो और उसी से मिलता जुलता फैमिली कलर ऑप्शन ले करके आप एक लॉन्ग जैकेट बनवा लो। मैटर नहीं करता है कि जैकेट जैकेट जो है किस फैब्रिक का हो, आ, किसी भी फैब्रिक का आप ले लो और थोड़ा सा वो आ, क्या कहते हैं लुक से आपके मिलता जुलता हो। और एक बात का ध्यान रखिएगा कि इस पर भी ज्वेलरी सिलेक्शन बहुत सोच समझ के करिएगा। तो जब आप पहन के कहीं जाओगे तो आपका जो हाईलाइट हाईलाइट पार्ट रहेगा वो आपके जैकेट रहेगा, और क्योंकि वो नीचे तक आपके लहंगे तक रहेगा तो जो भी देखेगा वो आपके जैकेट को देखेगा और आपका लहंगा जो है उसमें मैच हो जाएगा। Then किसी को याद भी नहीं रहेगा कि ये Wedding lehenga आपने पहन रखा है। और इस तरह से आप एक नई ड्रेस क्रिएट कर सकते हो और इस तरह से एक ऑप्शन के साथ आप इस तरह के भी जा सकते हो। तो जैकेट स्टाइल भी आपका एक तरह का ऑप्शन है, इसको भी आप नए लुक को क्रिएट कर सकते हो। इसमें लहंगा में भी इसमें कोई कट नहीं करना है और योक आपकी चोली भी वही सेम रहेगी, आप उसको भी पहन सकते हो। तो अगर इस जैकेट स्टाइल रखना है तो जैकेट का कपड़ा I think two and half या थ्री मीटर आपको लगेगा। तो इस तरह का क्रिएट कर लो और एक फुल जैकेट सिलवा लो। बाद में उस जैकेट को भी आप आगे से जो आ, आ, कट करवाया है उसको आप बंद करके और किसी भी प्लाजो के साथ या फिर जीन्स के साथ उसको भी आप टीम अप कर सकते हो, उसको भी किसी अदर ड्रेस में कन्वर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे लहंगा भी आपका सही सलामत रहेगा और जैकेट का एक नया ड्रेस भी आपके पास रहेगा, जो भी आप दोनों को ही आप यूज़ कर सकते हो। तो जैकेट स्टाइल एक अलग I think better idea होगा आपको अगर आपको Wedding lehenga या Heavy lehenga को Reuse करना है। तो यहाँ पे तो दो ऑप्शन मैंने दिखा दिया, एक स्कर्ट का ऑप्शन दिखा दिया और एक लॉन्ग जैकेट का ऑप्शन दिखा दिया। अब ये थर्ड वाला एक बहुत ही आ, मतलब डिफरेंट चीज़ है जिसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। आपका योक वहीं पे है और आपका दुपट्टा वहीं पे है। बहुत सारे सभी Wedding Dresses में हैवी दुपट्टा होता है। तो सिंपल है कि आप नीचे एक चूड़ीदार या पजामी टाइप का बनवा लो और उसके ऊपर पैंट स्ट्रेट हो या सॉरी पैंट स्ट्रेट हो या पजामी टाइप का या चूड़ीदार कुछ भी ले लो आप और अपना योक पहन लो, यानी कि चोली आप पहन लो और इस तरह का दुपट्टा जो आपका है उसको इस तरह से ड्रेसअप करो जो एक धोती स्टाइल देगा आपको और इसका लुक बिल्कुल डिफरेंट होगा।
तो इस तरह के आइडिया के साथ भी आप जा सकते हो। आपके पास ऑलरेडी योक है, चोली है और ऑलरेडी आपके पास दुपट्टा है जिसमें कुछ भी नहीं करना है। बस करना क्या है, आपको एक चूड़ीदार रखना है जो पुरानी भी आप मिक्स एंड मैच कर सकते हो। यहाँ पे देखिए हैवी बॉर्डर वाला है, बहुत सारे लोगों के Wedding ड्रेस में हैवी बॉर्डर होता है, तो यहाँ एक ऑप्शन हैवी बॉर्डर का भी है कि अगर हैवी बॉर्डर है तो उसका भी कोई इशू नहीं है, आप उसको भी इसी तरह से ले सकते हो दुपट्टा और इसको एक धोती स्टाइल में रिक्रिएट कर सकते हो। आप चाहो तो नया चूड़ीदार ले लो या फिर पुरानी आप अपनी पैंट के साथ चले जाओ। और यहाँ एक बनारसी सिल्क का भी ऑप्शन है आपके पास, तो इस तरह के बहुत सारे सिल्क के लहंगे भी होते हैं, तो उनके साथ भी अगर जाना चाहो तो सिंपल है, बस नीचे आप एक चूड़ीदार ले लो और या फिर पैंट ले लो और ऊपर आप इस तरह का लुक क्रिएट कर लो। और इसमें ज्वेलरी का भी कोई वो नहीं है, आप ज्वेलरी भी अपनी स्टाइलिश रख सकते हो, मिक्स एंड मैच भी आप अपने स्मार्टली ideas के साथ कर सकते हो। तो गाइज़ मैं बोलूँगी कि ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसमें आपका योग भी रहेगा ठीक ठाक, कुछ भी इसको चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं होगी, दुपट्टा भी आपका वही है, बस एक आपको पैंट या चूड़ीदार की ज़रूरत होगी। तो ये ऑप्शन भी बेस्ट होगा और नया लुक नया आइडिया इसमें भी क्रिएट हो जाएगा, तो आप इसके साथ भी जा सकते हो। अब यहाँ पे हमने धोती स्टाइल बता दिया, स्कर्ट स्टाइल बता दिया और एक लॉन्ग जैकेट बता दिया। अब यहाँ मैं बता रही हूँ कि अपने योग के साथ आप क्या-क्या डिफरेंट कर सकते हो। गाइस योग जो काफ़ी हैवी होता है Wedding लहंगे पे, जो चोली होती है उसमें काफ़ी तरह के डिफरेंट डिफरेंट काम होते हैं। तो एक आइडिया बहुत ही अच्छा है, इसमें कुछ भी नहीं करना है आपको, आप अपना योग वही रखो, जो चोली है उसको कोई चेंजेस मत करो, बस उसके साथ मिक्स करके एक सिंपल सा जो शिफॉन की साड़ी आती है, जॉर्जेट की साड़ी आती है, उसको ले लो। और अगर आपका दिल करे तो उस योग के से मिलता जुलता कोई टच का आप लेस लगा लो। ये बहुत ही अच्छा आइडिया है, इसमें कोई चेंजेस नहीं करने होंगे आपको, सिर्फ आप अपनी चोली का यूज़ करो और जिस भी स्टाइल की चोली हो, जैसे हाफ जैकेट हो और या फिर कहीं तरह के कट वाले चोली हो, तो इस तरह के ब्लाउजेज़ भी बहुत चले हुए हैं। आप टीवी सीरियल्स में देखते हो कि आजकल ब्लाउज़ के साथ बहुत सारे एक्सपेरिमेंट होते हैं, तो आप इस तरह के भी आइडिया के साथ जा सकते हो। बस करना है कि आप एक शिफॉन की या किसी भी प्लेन साड़ी ले लो, किसी भी फैब्रिक की, और उस पर आ, हल्का सा लेस चाहो तो आप लगा लो मिलता जुलता, और एक नया लुक नया स्टाइल आपका क्रिएट हो जाएगा। और ट्रस्ट मी, किसी को भी नहीं आइडिया होगा कि ये आपका Wedding lehenga का योक है जो आप बहुत पहले पहन चुके हो, मिक्स एंड मैच करके आज पहन रहे हो। तो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन ये है, आप इसके साथ जा सकते हो और कुछ भी चेंजेस ज़्यादा करने नहीं होंगे। साड़ी में सिर्फ आपको आ, लेस जो लगवाएंगी आप उसके स्टिचिंग का चार्ज दोगे। और पुरानी अगर साड़ी भी है, अगर नया साड़ी का खर्चा भी नहीं करना चाहते हो आप, तो आपके पास पुरानी साड़ी वार्डरोब में अगर है इस तरह की प्लेन, तो उसके साथ भी आप टीम अप कर सकते हो, उसके साथ भी आ जा सकते हो। तो मैं बोलूँगी ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसको भी आप ज़रूर देखिएगा।
different look and different style इसके साथ भी हो जाएगा और बहुत सारी पार्टीज़ में आप इसको पहन सकते हो। और वही योक आप डिफरेंट डिफरेंट कलर की साड़ीज़ के साथ भी आप ले सकते हो बाद में। तो कई तरह की साड़ियों का लुक भी आपका निकल कर आ जाएगा और कई तरह की जो आपके यहाँ पे वेडिंग्स हैं, पार्टी है और बहुत सारे ओकेशन पे आपको Dresses लेनी है तो कई कई चीज़ें आपके साथ सॉल्व हो जाएँगी। तो I think ये एक Better idea है और इसके साथ ज्वेलरी का भी कोई इशू नहीं है क्योंकि आप प्लेन साड़ी पहन रहे हो तो उस पर आप अगर हैवी ज्वेलरी डालना चाहते हो तो हैवी ज्वेलरी भी हो जाएगा क्योंकि आउटफिट पूरा आपका प्लेन है और सिंपल कैजुअल ज्वेलरी में भी आप रहना चाहो तो वो भी आप रह सकते हो। तो I think ये आ, इस जो आइडिया है उसके साथ आप डेफिनेटली जा सकते हैं और ये भी सुपर आइडिया है, इसमें ज़्यादा नहीं करना है। अब ये तो यहाँ पे आप योग के साथ क्या कर सकते हो ये मैंने बता दिया कि चोली को किस तरह से डिफरेंट लुक देना है। लेकिन यहाँ पे मैं बता रही हूँ कि बहुत सारे लोगों के पास दो से तीन लहंगे होते हैं, काफ़ी पसंद करते हैं लहंगे, तो वो काफ़ी पार्टी में ख़रीदते रहते हैं, तो उनको किस तरह से मिक्स एंड मैच करना है। तो गाइज़ आप दो से तीन लहंगों को आपस में दुपट्टा और चोली में आप उसको मिक्स एंड मैच कर सकते हो। किसी का दुपट्टा इस पे लगा लो और किसी का योक उस पे लगा दो, तो इस तरह से दो से तीन डिफरेंट लुक आपका क्रिएट हो जाएगा। एक दूसरे में आप मिक्स एंड मैच कर सकते हो। बस कलर कॉम्बिनेशन का ध्यान रखना होगा कि एक ही फैमिली का कलर से वो मेल खाता हो। तो यहाँ पे इसी के अकॉर्डिंग मैंने दो से तीन पिक्स डाली हैं जिसमें आप कलर फैमिली देख करके आप आपने जो लहंगाज हैं उसको आप चेंजेस में ला सकते हैं एक दूसरे से, योक और चुन्नी को आप चेंज कर सकते हैं एक दूसरे में। तो ये भी एक डिफरेंट लुक है, आप इसको भी ट्राई कर सकते हो और बहुत ही आ, मतलब इजीली आप एक नया ड्रेस खुद से बैठे बैठे क्रिएट कर सकते हो, बिना कोई स्टिचिंग दिए, बिना कोई स्टिचिंग कॉस्ट दिए या बिना कोई एक्स्ट्रा चार्ज दिए। अब यहाँ पे बात करते हैं कि लहंगे को आ, में और क्या डिफरेंट लुक कर किया जा सकता है। तो आप शॉर्ट जैकेट ऊपर से डाल सकते हो, ये भी एक अलग सा लुक आ जाएगा। तो अगर इतना फैब्रिक आप खरीद सकते हो तो एक शॉर्ट जैकेट बनवा लो और लहंगे के ऊपर आप डाल सकते हो। यहाँ मैंने पहले लॉन्ग जैकेट का आपको दिखाया था, यहाँ पे शॉर्ट जैकेट के दिखाया था और साथ साथ चोली को भी आप हटा करके और उसके पर इस तरह का दूसरा लॉन्ग जैकेट डाल लो, पूरा जो घुटने तक होता है, तो उसमें भी आपका चेंजेस आ जाएगा। आपका दुपट्टा वही रहेगा, आपका लहंगा वही रहेगा, चोली हटा करके उतना फैब्रिक ले करके और आप एक लॉन्ग जैकेट टाइप का आप चोली बनवा सकते हो। अब बात करते हैं कि ज़ीरो कॉस्ट पे आप क्या कर सकते हैं। ज़ीरो कॉस्ट आप देना नहीं चाहते, कोई भी पैसा, कोई चार्ज स्टिचिंग का नहीं देना चाहते, कोई फैब्रिक का चार्ज नहीं देना, उस पर क्या कर सकते हो। तो ये वाला आइडिया बेस्ट है और मेरा फेवरेट है। तो इसको मैं बता रही हूँ आपको कि सारे लहंगास पे जो है हैवी दुपट्टा होता है, चाहे Wedding lehenga हो चाहे ऐसे पार्टी वेयर लहंगा हो, तो उन दुपट्टों का आप यूज़ करो। उन दुपट्टों के साथ सिंपल आपके पास अगर पुराना सिल्क का सूट है तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। मैं यहाँ पे कुछ पिक्चर्स आपके लिए सर्च करके मैंने इसमें ऐड किया है, जिसमें आप देख सको कि किस तरह से एक प्लेन सूट को आप डिफरेंट डिफरेंट लुक दे सकते हो। यहाँ पे एक दुपट्टा जो है वो Wedding दुपट्टा है और उसके साथ बिल्कुल प्लेन आप सिल्क का सूट डाल सकते हो, चाहे वो जॉर्जेट का सूट डाल सकते हो या फिर आप कॉटन का आ, सूट डाल सकते हो, जिससे कि एकदम नया लुक लगेगा, बिल्कुल नया स्टाइल बन जाएगा। आप ये पिक्स देखिए आपकी हैवी दुपट्टा के साथ कितना सिंपल लुक यहाँ पे क्रिएट किया गया है। तो इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, आपको दुपट्टे में कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। दुपट्टा जो होता है वो उसी तरह रखना है, चाहे आपका सिल्क का दुपट्टा हो। यहाँ पे देखिए एक नेट का दुपट्टा है, बहुत सारे लहंगा नेट में भी होते हैं, तो उनको साथ बस देखिए बिल्कुल प्लेन वाइट सूट लगाया गया है। इस तरह की ड्रेस अगर हो तो आप इसको ऐड कर सकते हो, या फिर आप ख़रीदना चाहते हो तो ख़रीद लो, लेकिन ये सूट जो है, ये ड्रेस जो है वो गजब की लगेगी। बस करना है आपको एक ड्रेस के साथ इस दुपट्टे को टीम अप करना है। तो यहाँ पे कलर ऑप्शन मैंने दिखा दिया है कि ज़्यादातर वाइट, येलो, लाइट गोल्डन और ब्लैक, इस तरह के कलर ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो। हाँ, पिंक दुपट्टा है, रेड दुपट्टा है तो पिंक का आप सूट नहीं बनवाना, या रेड या पर्पल इस तरह का सूट मत बनवाना। अगर हैवी लाइट कलर है, जैसे डार्क कलर है तो लाइट कलर ही आप रखना, तभी वो एक लुक क्रिएट करेगा और उसका लुक उभर कर आएगा। तो मैं बोलूँगी कि देखिए, अगर बहुत सारे लोगों पे तो बॉर्डर होता है दुपट्टे में, अगर बहुत सारे लोगों में दुपट्टे में क्या होता है कि चौड़ी लेस लगी होती है, गोटा पट्टी लगी होती है, उसको आप निकाल सकते हो, वो इस सिलाई रहती है उसको आप निकाल दो और इस तरह से बिना बॉर्डर के आप दुपट्टा ले सकते हो। तो यहाँ पे एक ब्लैक कलर का भी ऑप्शन मैंने रखा है, अभी तक मैंने वाइट, येलो ये दिखाया, यहाँ पे आपके लिए मैंने ब्लैक डाला हुआ है। तो इसका भी लुक देख सकते हो आप कि कितना डिफरेंट जा रहा है और कहने की कोई ज़रूरत नहीं है कि ये बिल्कुल डिफरेंट लुक लग रहा है। तो गाइज़, इस तरह के आइडियाज़ जो हैं आप डिफरेंट डिफरेंट अपने स्टाइल को डिफरेंट बना सकते हो, डिफरेंट लुक दे सकते हो और अपने Wedding और लहंगास को नया लुक दे सकते हो। ज़्यादा छेड़छाड़ आपको नहीं करनी होगी, आपका लहंगा भी सलामत रहेगा, आप कुछ भी ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो जीरो कॉस्ट पे बिना कोई स्टिचिंग दिए खर्च किए आप ये वाला आइडिया यूज़ कर सकते हो, बहुत ही बेस्ट लगेगा। तो यहाँ पे हमने चार से पाँच आइडियाज़ आपको दिखाए हैं। I hope कि आपको पसंद आएगा, लेकिन ये एंड नहीं है, इसके आगे भी एक या दो आइडियाज़ और होंगे जो आप देखो।
और इस आ, इस तरह का लुक तो मतलब डेफिनेटली मुझे लगता है कि आप ट्राई करोगे आने वाले टाइम में। मुझे भी, मेरे पास भी लहंगा है हैवी दुपट्टा वाला, तो मैं भी इसी तरह का लुक ट्राई करने वाली हूँ। और यहाँ पे देखिए ब्लैक कलर का है हैवी दुपट्टा है जिसको बहुत ही अच्छे से टीम अप किया गया है। साथ साथ प्लाजो है, शॉर्ट कुर्ती है और हल्का सा उस पर गोटा पट्टी का काम है ड्रेस पे, और दुपट्टा आपका बहुत ही हैवी है। तो गाइज़ इस चार से पाँच पिक्स इसलिए मैंने दिखाई है कि ये बिल्कुल डिफरेंट लुक क्रिएट कर रहा है। तो इस तरह के ऑप्शन के साथ आप जाओ। और साथ साथ एक ऑप्शन और मैं आपको देना चाहती हूँ जो है Anarkali का। अगर आपको बहुत ज़्यादा Anarkali पसंद है, आप इस तरह की Dresses पहनते हो, तो आप अपने योक के साथ अपने लहंगा को जो है स्कर्ट एरिया को दोनों को आप ज्वाइंट करवा लो, इस तरह से एक डिफरेंट लुक हो जाएगा। और नहीं तो आप अपने योक को हटा करके, यानी कि चोली को हटा करके इस तरह से प्लेन चोली उसमें ऐड कर करके चेस्ट वाला पार्ट और एक Anarkali रीस्टाइल करवा सकते हो। और अगर आपको लगे कि लहंगा बहुत हैवी है तो अपर वाला पार्ट आप प्लेन रखो, विदाउट स्लीव्स रखो, विदाउट कॉलर रखो और एकदम लॉन्ग ड्रेस निकल कर आएगी और वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। तो गाइज़ इस भी लुक के साथ जा सकते हो। और एक लुक मैं बताऊं कि बहुत से लोग अपने लहंगा को कट नहीं करवाना चाहते हैं, वो नहीं चाहते हैं कि उनका लहंगा कट हो या फिर ख़राब हो जाए, वो उसी तरह से रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मैं और लेकर आई हूँ कि आप अपने लहंगा को उसी तरह से रखें, आपका योक भी वही रहेगा, लहंगा भी वही रहेगा, लेकिन बस उसके साथ एक सिंपल सा नेट का जो है कोटी टाइप का आप उसके ऊपर बनवा लें, जैकेट टाइप का, और योक और लहंगा के साथ आप उस कोटी को पहन सकते हो। या फिर आप एक लॉन्ग कोटी बनवा लो नेट की, जो आप ऊपर से नीचे तक डाल सकते हो। देखिए यहाँ पर हल्का सा इसमें लेस लगा हुआ है कोटी के स्लीव्स में और कॉलर एरिया में, और आपका योक भी वही रहेगा, यानी कि चोली भी वही रहेगी और आपका लहंगा भी वही रहेगा, बस एक नेट का ऊपर से आप डाल लो तो ये भी लुक नया हो जाएगा और बहुत ही अच्छा पीस आएगा। तो गाइज़ बहुत कोशिश की है कि different different ideas लेकर आऊँ जिससे आपको बहुत हेल्प हो जाए। बहुत सारे लोगों ने इसकी रिक्वेस्ट की थी और मैंने इसको अपलोड यही सोच के किया है कि आपके Wedding lehenga को न्यू ड्रेस और न्यू डिज़ाइन में आप क्रिएट कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो like and subscribe, share and comment ज़रूर करें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से फटाफट सब्सक्राइब कर लें। और हैवी साड़ी का अगर आपको आइडियाज़ चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं कोशिश करूँगी कि उसके अकॉर्डिंग भी वीडियो अपलोड करूँ। और इस आइडियाज़ के साथ आपको छोड़ के जा रही हूँ इस येलो वाले और रेड वाले आइडिया के, उसको भी आप देख सकते हो। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। Bye bye.